Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करने वाले हैं HOUSEHOLD ANTIDOTE के बारे में। तो ऐसे ANTIDOTES की जो USUALLY AVAILABLE होते हैं at home for the poisoning, कि हिंदी में समझे तो ऐसे विषप्रतिकारक या फिर ANTIDOTES कि जो खासकर हमारे घर पे अवेलेबल होता है कि जिससे हम poisoning के दौरान जो है वो ट्रीटमेंट कर सके। तो ये केस, ये कौन से ऐसे HOUSEHOLD ANTIDOTE है कि जो घर पे अवेलेबल होते हैं, तो जिसको हम जानते हैं ये वीडियो लेक्चर के अंदर डिटेल में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being one lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। यूज़ करिए ऐप PharmaRocks की जो एंड्रॉयड ऐप है on Google Play as well as Apple iPhone app on App Store, और एक्सेस करिए study material, test series, video lecture on app PharmaRocks. Get the link in a description box. तो ANTIDOTES मतलब कि ऐसे सब्सटेंस की जिसको हम यूज़ करते हैं for the counteract for the poisoning, कि जब किसी को poisoning होता है तो वो poison के सामने जो हम सब्सटेंस यूज़ करते हैं फॉर द काउंटर अटैक, कि जब कोई poisoning होता है तो उसको ट्रीट करने के लिए ऐसे हम सब्सटेंस यूज़ करते हैं जो कहे जाते हैं ANTIDOTE. ANTIDOTE की जो एक ग्रीक वर्ड है जिसका मीनिंग होता है गिवन अगेंस्ट, तो given against the any poisoning that means a antidote. तो antidote is a chemical, especially a drug that limit the effect of poison, की जो पॉइजन्स की जो इफेक्ट होती है उनको रिड्यूस करती है और a way of preventing और acting against something bad, की जो पॉइजनस है, तो ये जो पॉइजनस सब्सटेंसेस के सामने जो हम सब्सटेंसेस यूज़ करते हैं, जो हम रास्ता यूज़ करते हैं, that is a antidote. तो poison antidote are those which destroy the poisoning, कि poisoning को कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं, जिसके कारण पर्सन की जो है वो रिकवरी होती है फ्रॉम that poisoning. कि किसी भी तरह का poisoning हुआ है तो वो poisoning के अंदर ये इफेक्टिव साबित होते हैं। तो ज़रूरियात क्या है ANTIDOTES की? तो ANTIDOTES जो है वो यूज़ किया जाता है कि जब किसी को toxicity होती है, कि जब कोई ड्रग सब्सटेंसेस की toxicity होती है, कोई poison के कारण toxicity होती है या फिर कोई से हार्मफुल सब्सटेंस के कारण toxicity होती है, तो उसको ट्रीट करने के लिए हम ANTIDOTE यूज़ करते हैं। एज वेल एज जो ड्रग्स है, poison है, उसके misuse के कारण जब कोई मेडिकल इमरजेंसी प्रोड्यूस होती है poisoning की, तो उसके अंदर भी हमें ट्रीटमेंट के लिए, इलाज करने के लिए ANTIDOTE की ज़रूरत होती है। तो ऐसी ब्रांच कि जहाँ पे इस टाइप के पॉइजन्स रिलेटेड और उनके फंक्शंस रिलेटेड स्टडी होती है, जिनको कहा जाता है Toxicology. एंड यहाँ पे एक गोल्डन सेंटेंस दिया है कि all the things are poison and nothing is without poison, only the dose permit the something not to be poisonous. मतलब कि हर एक ऐसी चीज़ कि जिसको आप misuse करते हैं, एक्सेस अमाउंट में यूज़ करते हैं, वो आपके लिए बन जाती है poison. मतलब कि सिंपल हम कोई एग्जांपल ले पैरासीटामोल के टैबलेट का, तो पीसीएम टैबलेट का जो यूजुअल स्ट्रेंथ होता है 50 mg, तो वो समझो कि आप वंस अ डे यूज़ करते हैं तो वो इनफ है फीवर के ट्रीटमेंट के लिए, या फिर टू टाइम्स अ डे लेते हैं। बट यही टैबलेट्स जब कोई एक्सेसिव लेता है तो वो करता है हिपेटोटॉक्सिसिटी, कि जिसको हम कहते हैं toxicity ऑफ the drug, और जिसके कारण लीवर के ऊपर इफेक्ट होता है कि जब एक्सेसिव डोज लिया जाता है। तो ये भी एक टाइप का poisoning ही हुआ कि जब आप उसका डोज एक्सेसिव लेते हैं कि 500 समझो कि इनफ है, बट पर्सन उससे ज़्यादा समझो कि 10 गुना डोज ले लेता है कि लाइक 500 के बजाय 5000 mg जितना ले लेता है। तो एक्सेसिव डोज के कारण क्या होता है, जो इफेक्ट होती है उसके बदले साइड इफेक्ट होती है, और ये साइड इफेक्ट जब काफ़ी एक्सेसिव अमाउंट में हो जाए तो वो कही जाती है फिर toxicity. तो ये गोल्डन सेंटेंस यही बात को प्रूव करता है कि सभी चीज़ ऐसी है कि जब आप उसको यूज़ करो तो वो यूटिलाइज होती है, बट जब उसका आप misuse करो तो वो बन जाती है डेंजरस। तो जब कोई ऐसे तरह से कोई misuse कर लेता है या फिर कोई ओवरडोज हुआ है, toxicity हुई, तो उसको क्योर करने के लिए ज़रूरियात होती है ये antidotes की। तो जो हमारा टॉपिक है कि HOUSEHOLD ANTIDOTES, तो ये antidotes या फिर ये सब्सटेंसेस ऐसे हैं कि जो हमारे घर पे इजीली अवेलेबल होते हैं कि these are the substance which are available usually in the house and can be use in case of poisoning. कि जब हमें पता चला कि किसी भी टाइप का कोई poisoning हुआ है तो उस वक्त जो घर पे कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं, सब्सटेंस होते हैं कि जो यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि सबसे पहले milk. Milk orally is effective in almost all ingested poison. Ingested मतलब कि जब poisoning का जो वे है, what is the way of poisoning? Way of poisoning is the oral cavity, अथवा तो ओरल रूट के थ्रू जब किसी को poisoning हुआ है कि कोई किसी ने poisoning लेने का जो वे है, रास्ता है, that is oral route है, तो उस वक्त ये इंजेस्टेड पॉइजन्स कहे जाते हैं और उनके लिए Milk एक जो है वो इफेक्टिव साबित होता है। Second that is a charcoal. Charcoal from burn bread and toast, कि टोस्ट या फिर ब्रेड है उसको समझो कि आप जला देते तो जो जला हुआ जो हमें पोर्शन मिलता है वो बन जाता है Charcoal, तो वो भी इफेक्टिव साबित होता है। सेकंड कि जो banana, potato and demulcent are physical antidotes, तो उनको फिजिकल ANTIDOTE हम कहते हैं। तो ये तीन याद रखिए, milk, second charcoal and third ये बनाना, पोटैटो या फिर डिम्यूल्सेंट्स। उसके अलावा हम देखें तो जब poisoning होता है तो एक थेरापी होती है वॉमिटिंग करवाना, तो वॉमिटिंग करवाने के लिए जो सब्सटेंस हम यूज़ करते हैं वो हम कहते हैं इमेटिक एजेंट। तो फोर्थ नंबर ये है HOUSEHOLD ANTIDOTE के अंदर कि जो घर पे अवेलेबल हो ऐसे इमेटिक एजेंट की जिससे किसी पर्सन को आप वॉमिट करवा सके। तो कॉमन सॉल्ट, कि जब आप सॉल्ट एक्सेसिव देते हैं कई बार तो सॉल्ट से भी वॉमिटिंग जो है वो इंड्यूस करवा सकते हैं, और सॉल्ट से समझो कि वॉमिटिंग नहीं होती तो बेस्ट ऑप्शन रहता है ये मस्टर्ड पाउडर, कि जिसको हम राई के दाने कहते हैं, कि जो राई आपको पता होगा मस्टर्ड, तो ये जो राई है उसको हम यूज़ कर सकते हैं या फिर उसका पाउडर जो है वो जब पर्सन को देते हैं तो उसके स्मेल के कारण या फिर उसके टेस्ट के कारण वो वॉमिटिंग जो है वो इंड्यूस करती है और वो एज अ इमेटिक का काम करती है कि जो घर पे यूजुअली हमारे मसालों के अंदर ये अवेलेबल होता है। नेक्स्ट है that is starch solution, कि जब किसी को आयोडीन का poisoning हुआ है तो आयोडीन poisoning के लिए जो ANTIDOTE है वो है स्टार्च। जो स्टार्च है वो पोटैटो स्टार्च है, समझो कि कॉर्न स्टार्च है, तो स्टार्च कई बार घर पे आपके अवेलेबल हो तो वो भी एक HOUSEHOLD ANTIDOTE का काम करेगा अभी जब reason of poisoning that is a iodine.
फिर बात है number six, that is milk of magnesia, कि जब गर्भ किसी को एसिडिटी रिलेटेड प्रॉब्लम हो तो कई बार Milk ऑफ मैग्नेशिया जो है वो प्रिस्क्राइब किया होता है कि जो और माइनर डोज में आप यूज़ करें तो वो यूज़ होता है एंटासिड के तौर पे। हायर डोज कोई लेता है तो वो कॉन्स्टिपेशन वगैरह के ट्रीटमेंट पे भी यूज़ होता है एज अ लेक्साटिव वगैरह। तो जब रीज़न है poisoning का एसिड, तो एसिड poisoning जब है तो उस वक्त Milk ऑफ मैग्नेशिया काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित होता है कि जब एसिड poisoning हुआ है एक्सेसिव एसिड के कारण तो उस वक्त Milk ऑफ मैग्नेशिया जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं। एंड नंबर सेवन पे है कि जो Vinegar है, Lemon Juice है, orange juice for alkali poisoning. Alkali poisoning मतलब कि ऐसे poisoning की जो यूजुअली जो बेसिक सब्सटेंस है और बेसिक सब्सटेंस के poisoning के लिए सामने आपको ऐसे एसिडिक सब्सटेंस यूज़ करने पड़ेंगे, जैसे कि आप ये ऑरेंज जूस देख रहे हैं तो ऑरेंज जूस की जो पीएच होती है एसिडिक होती है, जिससे जब बेसिक सब्सटेंस का कोई poisoning है, अल्कली poisoning है, तो that time to prevent और to induce the vomiting और to prevent the further uh, complications of that alkali poisoning, we can use this type of acidic substance like vinegar, lemon juice and orange juice, कि जिससे एसिड को हम यूज़ करके बेसिक का जो poisoning होगा उसको न्यूट्रलाइज कर सकेंगे। तो ये है HOUSEHOLD ANTIDOTES के बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन। तो thank you friends for watching. ज़रूर से वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए एंड शेयर करिए एंड से सब्सक्राइब करिए चैनल को। यूज़ कर सकते हैं WhatsApp group nine four two six one eight zero three six PharmaRocks WhatsApp helpline number. Get the link of PharmaRocks app in description box where you can access the study material, test series and the video lecture for various pharma competitive examinations. So good luck and all the best.